Welcome to mastermind of GK. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में राष्ट्रपति से संबंधित 50 प्रश्न पे डिस्कस करेंगे जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोई भी जनरल कंपटीशन हो उसमें राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न अवश्य पूछा जाता है, इसलिए दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहें। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न को देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है कि किस अनुच्छेद में यह कहा गया है कि भारत में एक राष्ट्रपति होगा। ठीक है दोस्तों, यानी किस अनुच्छेद के तहत यह कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, तो अनुच्छेद कितना? बावन। ठीक है, अनुच्छेद कितना? बावन। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारतीय संविधान में राष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से लिया गया है। तो भारतीय संविधान में राष्ट्रपति का पद है जो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। ठीक है दोस्तों, और याद रखिएगा कि अमेरिका के संविधान से ही उपराष्ट्रपति तथा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का भी पद अमेरिका के संविधान से ही लिया गया है। ठीक है दोस्तों, इसे आप याद रखें। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघीय कार्यपालिका का प्रधान राष्ट्रपति होगा। तो किस अनुच्छेद में कहा गया है? अनुच्छेद तिरपन में। ठीक है दोस्तों, प्रश्न इस तरह से भी रहता है, संघीय कार्यपालिका का प्रधान कौन होता है? तो राष्ट्रपति। और किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद तिरपन के तहत। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। देखिए, भारत की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो भारत की जो कार्यपालिका शक्ति है जो किसमें निहित होती है? राष्ट्रपति में निहित होती है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पद हेतु योग्यताएं निर्धारित की गई है। जी हाँ दोस्तों, राष्ट्रपति पद के लिए जो योग्यताएं होते हैं तो वो किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद अंठावन में वर्णित है। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है। सभी जानते हैं दोस्तों कि राष्ट्रपति जो होते हैं भारत का प्रथम नागरिक होते हैं। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि देश का संवैधानिक प्रधान कौन होता है। तो देश का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? राष्ट्रपति होते हैं। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है। तो जो भारत की तीनों सेनाएं हैं उनका सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? सभी जानते हैं, राष्ट्रपति होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति का चुनाव किस पद्धति द्वारा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है किस पद्धति के द्वारा होता है? तो समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय प्रणाली के द्वारा होता है। ठीक है, तो राष्ट्रपति का चुनाव किस पद्धति के द्वारा होता है? समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय प्रणाली के द्वारा होता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कह रहा है कि भारतीय संसद का तीसरा अंग कौन है? तो भारतीय संसद का तीसरा अंग कौन है? राष्ट्रपति है। सभी जानते हैं दोस्तों कि भारतीय संसद के तीन अंग होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। अर्थात राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति को मिलाकर भारतीय संसद बना है, ठीक है, जिसमें राज्यसभा है जो उच्च सदन होता है और लोकसभा है जो निम्न सदन होता है, ठीक है। तो प्रश्न क्या है, भारतीय संसद का तीसरा अंग कौन है? तो राष्ट्रपति है। अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि भारतीय संसद को कौन भंग कर सकता है? तो भारतीय संसद को कौन भंग कर सकता है? राष्ट्रपति भंग कर सकता है। कौन? राष्ट्रपति। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि भारत के राष्ट्रपति बनने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? सभी जानते हैं दोस्तों, 35 वर्ष होनी चाहिए। अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसे माइंड में जरूर रखिएगा कि एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकता है। तो इसके लिए कोई लिमिटेशन नहीं है दोस्तों, चाहे जितनी बार वो राष्ट्रपति बन सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? सभी जानते हैं किसको, उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो देखिए, जो राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो अमेरिका से, ठीक है। अमेरिका से ही राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति पद का भी प्रावधान लिया गया है, ठीक है। तो महाभियोग की प्रक्रिया भी अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं जो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। जी हाँ, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। तो कैसे हटाया जा सकता है? महाभियोग प्रक्रिया द्वारा। किस संसद द्वारा हटाया जा सकता है? प्रक्रिया कौन है? महा, महाभियोग प्रक्रिया द्वारा, ठीक है। तो भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है संसद द्वारा महाभियोग चलाकर, ठीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि राष्ट्रपति को महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है, तो संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णन किया गया है? तो अनुच्छेद इकसठ में यह वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? ऑप्शन दिया रहेगा दोस्तों, प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। तो राष्ट्रपति का निर्वाचन है जो किस प्रकार से होता है? अप्रत्यक्ष रूप से होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति के चुनाव का निर्णय कौन करता है? तो राष्ट्रपति के चुनाव का निर्णय कौन करता है? सर्वोच्च न्यायालय करता है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकता है। जी हाँ, लोकसभा को भंग कौन कर सकता है? राष्ट्रपति। तो किसके सलाह पे? तो प्रधानमंत्री के सलाह पे राष्ट्रपति है जो लोकसभा को भंग कर सकता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 123। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। ठीक है, तो चलिए अभी तक अगर ये वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्यों का मनोनयन करता है? ये भी वीवीआई प्रश्न है दोस्तों। जैसा कि सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति है जो राज्यसभा के लिए 12 सदस्यों का मनोनयन मनोनयन करता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। कह रहा है कि राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र प्रारंभ होने के बाद कितने समय तक रखा रखा जाना आवश्यक है? ठीक है दोस्तों, फिर से देख लीजिए क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र प्रारंभ होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो छह सप्ताह तक रखा जाना आवश्यक है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार प्राप्त है? तो जी हाँ दोस्तों, जो एंग्लो इंडियन होता है उसका मनोनयन लोकसभा में कौन करता है? राष्ट्रपति। ठीक है, तो राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार प्राप्त है? तो एंग्लो इंडियन का। ठीक है, जैसा कभी हम लोग डिस्कस किए हैं कि राज्यसभा में बारह सदस्य को और लोकसभा में दो सदस्य का मनोनयन मनोनयन राष्ट्रपति करता है। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। आप ये पूरा वीडियो के देखिए, अगर ये पूरा वीडियो आप देख लिए और इसको माइंड में रख लिए तो राष्ट्रपति से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछेगा तो आपका नहीं छूटेगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? पहले भी डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों कि तीन, तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि भारतीय सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं दोस्तों कि राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित उत्पन्न विवाद का निपटारा किसके द्वारा किया जाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति में किसकी सलाह लेता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। और किसकी सलाह पे? तो प्रधानमंत्री की सलाह पे। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कहाँ से थे? बिहार से थे, सभी जानते हैं। अगला प्रश्न को देखते हैं कि एकमात्र भारतीय राष्ट्रपति थे जो निर्विरोध चुने गए थे। ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों एक प्रश्न कि एक भारतीय राष्ट्रपति थे जो निर्विरोध चुने गए थे, कौन थे वो? नीलम संजीव रेड्डी। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि सबसे लंबे समय तक भारत के राष्ट्रपति रहे कौन रहे थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों ये लगातार दो बार राष्ट्रपति रहे थे। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति है जो संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है, तो अनुच्छेद अनुच्छेद चौहत्तर के तहत। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल पूरा करने से पहले हो गई थी। जहां दोस्तों, तो किनकी मृत्यु हो गई थी? डॉक्टर डॉक्टर जाकिर हुसैन की। अगला प्रश्न को देख, हाँ तो बत्तीस नंबर प्रश्न क्या है दोस्तों कि किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो कौन थे? न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह। ठीक है दोस्तों, जैसा कि सभी जानते हैं कि अगर उप राष्ट्रपति किसी कारणवश या उनकी मृत्यु हो जाती है तो पद राष्ट्रपति का पद खाली हो जाता है तो उपराष्ट्रपति देखते हैं। अगर उपराष्ट्रपति का पद खाली हो जाता है तो कौन देखते हैं? सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। ठीक है दोस्तों, तो प्रश्न उसी संबंधित है कि किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्लाह। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि भारत के राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? तो भारत के राष्ट्रपति चुने जाने वाले प्रथम गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? वीवी गिरी थे। अगला प्रश्न को देखते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत एक गणतंत्र है, गणतंत्र का मतलब होता है, तो गणतंत्र का मतलब क्या होता है कि राज्य का प्रमुख उसके लोगों द्वारा परोक्ष रूप से चुना जाता है, यही गणतंत्र का मतलब होता है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? ठीक है, यानी भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। ठीक है, सभी जानते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न को देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 143, ठीक है, 143। अगला प्रश्न को देखते हैं कि किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसको है? तो किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति पद की रिक्ति को कितने महीने के अंदर भरने का प्रावधान है? ठीक है, कि राष्ट्रपति का पद अगर जो रिक्त हो जाता है तो उसे कितने दिनों के अंदर यानी कितने महीनों के अंदर भरने का प्रावधान है? तो छह महीने के अंदर। ठीक है, अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारत में अब तक किसी राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लगाया गया है नहीं। ठीक है दोस्तों, जैसा कि सभी जानते हैं कि राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है, तो अभी तक भारत में भारत में किसी राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लगाया गया है या नहीं, तो अभी तक किसी के प्रति नहीं लगाया गया है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? ठीक है दोस्तों, कि राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? तो कब लगाया जाता है? जब संविधान का अतिक्रमण करने पर, ठीक है, राष्ट्रपति जब संविधान का अतिक्रमण करेंगे तो उन पे महाभियोग लगाया जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के राष्ट्रपति को पद एवं गोपनीयता का शपथ कौन दिलाता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश, सभी जानते हैं। अगला प्रश्न को देखते हैं जो इंपॉर्टेंट है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति है जो मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो संविधान के अनुच्छेद 60 के तहत राष्ट्रपति है जो मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण करते हैं। अगला प्रश्न को देखते हैं कि लोकसभा व राज्यसभा में राष्ट्रपति कुल कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो पहले डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों कि राज्यसभा में 12 सदस्य को और लोकसभा में दो सदस्य को, तो कुल कितना हो जाएगा दोस्तों? चौदह। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है, कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों मिलाकर, ठीक है, राष्ट्रपति कुल कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो चौदह सदस्य को। अगला प्रश्न को देखते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि किस विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाता है? तो जो धन विधेयक है उसको राष्ट्रपति है जो पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न को देखते हैं कि युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण की स्थिति में आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कौन कर सकता है? तो युद्ध की घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति। चलिए अगला प्रश्न है कि किसी व्यक्ति को दोषी पाए जाने पर कौन उसे क्षमा दान दे सकता है? सभी जानते हैं दोस्तों, राष्ट्रपति क्षमादान दे सकता है। अगर किसी को फांसी की सजा दी गई है तो राष्ट्रपति अगर चाहेंगे तो उसे क्षमा कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारत के राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्यभार कौन ग्रहण करेगा? पहले डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों कि भारत के राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्यभार कौन ग्रहण करेगा? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। चलिए अगला प्रश्न को देखते हैं कि भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा चुना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसे ध्यान से देखिएगा। कह रहा है भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा चुना जाता है? तो देखिए एक निर्वाचक मंडल होता है दोस्तों, उसमें कौन कौन से सदस्य भाग लेते हैं तो याद रखिएगा। देखिए राज्यसभा, लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं, विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, ठीक है। तो कौन कौन भाग लेते हैं? तो राज्यसभा एवं लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा और राज्य की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, ठीक है, ये है जो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, ठीक है।
और देखिए दोस्तों, इसमें एक इंपॉर्टेंट है, नोट में लिखा हुआ है कि वर्तमान में पांडिचेरी विधानसभा तथा दिल्ली की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को भी इसमें शामिल किया गया है, इसे भी याद रखें, ठीक है। कि वर्तमान में जो पांडिचेरी विधानसभा तथा दिल्ली की जो विधानसभा के निर्वाचित सदस्य हैं वो भी राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। चलिए अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? तो राष्ट्रपति है जो किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? तो संघ सूची एवं समवर्ती सूची पर अध्यादेश जारी कर सकता है, संघ एवं समवर्ती सूची पर। अगला प्रश्न को देखते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, कि राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए, राष्ट्रपति चुनाव के लिए जो प्रस्तावक होते हैं, जो 50 सदस्य प्रस्तावक होते हैं एवं 50 सदस्य क्या होते हैं, अनुमोदक होते हैं, यानी 50-50 याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों, कि राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की संख्या कितनी होती है? तो 50-50 होते हैं, यानी 50 सदस्य प्रस्तावक एवं 50 सदस्य अनुमोदक। चलिए, हाँ तो दोस्तों इस वीडियो के लास्ट प्रश्न को देखते हैं। लास्ट प्रश्न क्या है कि राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है, कि राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये इक्यावन प्रश्न थे दोस्तों जो राष्ट्रपति से संबंधित थे, जो काफी इंपॉर्टेंट थे दोस्तों। सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में राष्ट्रपति से संबंधित एक या दो प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं दोस्तों। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।